परिवार त्याग दिया, देश के लिए शादी नहीं करी, देश के लिए पत्नी छोड़ दिया। मुसलमान बच्चा पैदा करता है, हिंदू बच्चा पैदा करता है, सिख बच्चा पैदा करता है, ईसाई बच्चा पैदा करता है, और जो शादी नहीं करता है, जो पत्नी को साथ नहीं रखता है, वो बच्चा पैदा नहीं करता है। नब्बे के दशक में भी एक दंगाई को हम लोगों ने फ्लाइट में बंद करके यहाँ से भेजा था। गंगा में बहुत पानी बह गया है। बिहार की जनता इनको अच्छे से समझती है। भारतीय जनता पार्टी एक अच्छी विपक्षी पार्टी बन सकती है, सरकार चलाने वाली नहीं। जब ये सरकार में रहती है तो इनको महंगाई डार्लिंग लगता है और अपोजिशन में जाती है तो महंगाई डाइन लगता है। चीन को तो थर-थर कपा रहे थे, अब अरुणाचल के अंदर घुस गया है चीन, जबान नहीं खुल रही है। और आप फिर से कह रहे हैं कि भाई घुसपैठ ही आ रहा है, और ये तो बीएसएफ वालों को भी अब गाली दे रहे हैं।
भारतीय जनता पार्टी के बिहार प्रदेश अध्यक्ष संजय जायसवाल ने एक मुसलमानों को लेकर के बयान दिया है, जिसके बाद से विवाद बढ़ते जा रहा है। लगातार इस पर प्रतिक्रियाएं आ रही है। उन्होंने किशनगंज और अररिया को लेकर के कहा है कि दुनिया के सबसे ज़्यादा बच्चे यहाँ पैदा हो रहे हैं और ये जो बच्चों को पैदा करते हैं वो मुसलमान हैं। और हमारे साथ हिंदुस्तानी अवाम मोर्चा के प्रधान महासचिव और प्रवक्ता हैं दानिश रिजवान जी, क्या कहिएगा, दुनिया के सबसे ज़्यादा बच्चे किशनगंज और अररिया में पैदा हो रहे हैं?
संजय जायसवाल जी दुनिया घूम लिए हैं क्या? क्या नरगल बयानबाजी कर रहे हैं? अरे मुसलमान बच्चा पैदा करता है, हिंदू बच्चा पैदा करता है, सिख बच्चा पैदा करता है, ईसाई बच्चा पैदा करता है, और जो शादी नहीं करता है, जो पत्नी को साथ नहीं रखता है, वो बच्चा पैदा नहीं करता है। इसमें सवाल ये भारतीय जनता पार्टी के हमेशा बड़ा शुचिता की बात करते हैं।
कौन नहीं रखता है साथ में?
परिवार त्याग दिया, देश के लिए शादी नहीं करी, देश के लिए पत्नी छोड़ दिया, ये bjp के नेता ही कहते हैं। संजय जायसवाल जी, मैं आपके चैनल के माध्यम से संजय जायसवाल जी से हाथ जोड़कर विनती करता हूं, संजय जायसवाल जी इस तरीके के बयानबाजी मत करिए। आपको अगर आबादी बढ़ाना है तो अपने नेताओं को कहिए ब्याह करें, और अगर जो ब्याह करके पत्नी छोड़ दी हो तो उनको कहिए आप पत्नी साथ रखिए, तभी ना आबादी बढ़ेगी। ना शादी करते हैं ना पत्नी साथ रखते रखते हैं और उसके बाद कहिएगा मेरी आबादी नहीं बढ़ी उनकी बढ़ रही है। अरे भाई साहब, वो शादी करते हैं तो पत्नी भी साथ रखते हैं, और पत्नी साथ कर रखते हैं तो नेचुरल फिनोमेना है ये कि बच्चे पैदा होंगे तो बच्चे पैदा होते हैं। अब शादी करके जो पत्नी साथ रखेगा उसी की ना आबादी बढ़ेगी। अब जो शादी ही नहीं करेगा, पत्नी ही साथ नहीं रखेगा, उसकी आबादी कहां से बढ़ेगी? तो संजय जायसवाल जी, आप अपने नेताओं को समझाइए कि शादी करे, और शादी करे तो पत्नी को साथ रखे, तभी आपकी भी आबादी बढ़ेगी।
क्या लग रहा है, ये बयान सिर्फ एक जाति समुदाय के विशेष पर निशाना है या फिर गृह मंत्री का आगमन होने वाला है? आप लोग भी लगातार आशंका जता रहे हैं कि सांप्रदायिकता बढ़ाने की प्रयास होगी, आपसी सौहार्द खराब करने की प्रयास होगी, उसके संबंध में किस तरह से देख रहे हैं इसको?
देखिए, नब्बे के दशक में bjp के पीएम इन वेटिंग रथ लेकर चले थे देश में दंगा कराने के लिए।
और बिहार में भी फिर से अमित शाह जी के नाम पर एक रथ आने वाला है, तो अब उसी का ये दंगाई माहौल बना रहे हैं। तो बिहार की जनता दंगाइयों के से निपटने के लिए अच्छे से जानती है। नब्बे के दशक में भी एक दंगाई को हम लोगों ने फ्लाइट में बंद करके यहाँ से भेजा था और फिर आ रहे हैं। तो ये जो कम्युनलिज्म की कोशिश में है कि हम बिहार में दंगा कराएंगे, अब भूल जाएं। गंगा में बहुत पानी बह गया है। बिहार की जनता इनको अच्छे से समझती है। हिंदू muslim से अब काम नहीं चलेगा, अब रोजगार चाहिए। बात महंगाई की होगी, बात खेत और उद्योग की होगी, अब बात हिंदू मुसलमान की नहीं होगी। जितना भड़काना था इन लोगों ने भड़का दिया। और बिहार क्रांति की भूमि है, ऐसे बयानबाजियों से भड़कने वाली नहीं है।
गृह मंत्री आ रहे हैं तो लगातार ये भी कहा जा रहा है कि वहाँ पे घुसपैठियों की संख्या बढ़ रही है, इसको लेकर के भी कुछ भाजपा वाले करने वाले हैं, कुछ नया एक्सपेरिमेंट होगा।
इतने दिन तक बिहार की सरकार में थे तो क्या नहीं इस पर एक्सपेरिमेंट कर रहे थे? सरकार से गए तो चिंता होने लगी। देखिए एक चीज है, देश में भारतीय जनता पार्टी जैसी विपक्षी पार्टी कोई नहीं हो सकती है। जब ये सरकार में रहती है तो इनको महंगाई डार्लिंग लगता है और अपोजिशन में जाती है तो महंगाई डाइन लगता है। जब ये सरकार में होते हैं तो बेरोजगारी दुनिया की सबसे अच्छी चीजें दिखाई देती है और जहां अपोजिशन में जाते हैं तो महंगा बेरोजगारी इनको समस्या दिखाई देने लगती है। जब ये सरकार में होते हैं तो इनको बॉर्डर पे कोई समस्या नहीं दिखी, शांति दिखाई देता है, और जहां अपोजिशन में आते हैं तो बॉर्डर पे समस्या ही समस्या दिखाई देती है। भारतीय जनता पार्टी एक अच्छी विपक्षी पार्टी बन सकती है, सरकार चलाने वाली नहीं। इसलिए देश की जनता से हम आग्रह कर रहे हैं कि bjp को अपोजिशन में भेज दीजिए। ये अपोजिशन की सबसे अच्छी पार्टी है। ये सर पे सिलेंडर ढोने वाले लोग, रोजगार के लिए रेलवे ट्रैक जाम करने वाले लोग, चीन को तो थर-थर कपा रहे थे, अब अरुणाचल के अंदर घुस गया है चीन, जबान नहीं खुल रही है। और आप फिर से कह रहे हैं कि भाई घुसपैठी आ रहा है, तो घुसपैठी आ रहा है तो दिल्ली में क्या कर रहे थे उतने दिन से? आकर यहां कैंप कर जाते हैं। और ये तो बीएसएफ वालों को भी अब गाली दे रहे हैं। किशनगंज के इलाके में बीएसएफ की तैनाती है, इसका मतलब क्या है? बीएसएफ और एसएसबी के जो जवान है वो निकम्मे बैठे हैं क्या वहां पे कि घुसपैठी घुस रहे और उनको पता नहीं चल रहा है? देखिए ये गुमराह करने के लिए आ रहे हैं, ये तनाव फैलाने आ रहे हैं और बिहार की जनता इनको समझ रही है।
कैसे मैनेज करेंगे आप लोग शांति सौहार्द रहे?
मैनेज क्या करना है, बिहार की जनता लाठी लेके खड़ी है ऐसी सांप्रदायिक ताकतों से लड़ने के लिए। मैनेज करने की जरूरत नहीं, बिहार की जनता खुद लठमार है और ऐसे लोगों को लाठी मार के बाहर फेंकना जानती है।
हमारे साथ हिंदुस्तानी अवाम मोर्चा के प्रधान महासचिव और प्रवक्ता दानिश रिज़वान जी थे, इनका प्रतिक्रिया आपने सुना। आपकी जो प्रतिक्रिया है कमेंट बॉक्स में लिखिए, फेसबुक पर देख रहे हैं शेयर कर दीजिए, यूट्यूब पर देख रहे हैं चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। धन्यवाद।